हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूँ samsung के मोबाइल का एक कमाल का हिडन फीचर, जो कि बहुत ही अच्छा फीचर होता है, जो कि सबके samsung के मोबाइल में होता है। इसको यूज़ कैसे करते हैं और उसका फायदा क्या होता है, तो आज की वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों। चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ एक कमाल का हिडन फीचर। दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे होंगे मैंने एक स्क्रीनशॉट लगा के रखा है। ये samsung के मोबाइल में आपको हर जगह ये फीचर मिल जाएगा। उसको इनेबल कैसे करेंगे तो आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। दोस्तों आप देखेंगे मैंने यहाँ स्क्रीनशॉट लगाया है, इसमें लिखा हुआ है ऑटोमेटिक एरर रिपोर्ट, मतलब कि ये मेरे मोबाइल में एक एरर आ रहा था, उसकी, उसके लिए इन्होंने खुद ही जनरेट करा है और उसको डिटेक्ट करा है कि आपके samsung के मोबाइल में हमने ये आ रहा एरर फेस करा है। अब हम इस एरर को सोल्यूशन करने के लिए कोशिश कर रहे हैं। तो अगर आप अपना उसमें अगर सेंड करेंगे इसको, अगर आप एग्री होते हैं तो आप इस डेटा को सेंड कर दीजिए हमारे samsung के को, हम इस डेटा को पूरा चेक करेंगे। उसके बाद जो भी आपके मोबाइल में जो बग है या एरर है हम उसको सोल्यूशन करने की कोशिश करेंगे। तो ये आपको samsung के मोबाइल में मिलता है। दोस्तों मेरे साथ हो क्या रहा था, पिछले तीन चार दिन से मेरा मोबाइल ऑटोमेटिक रीस्टार्ट हो रहा था और बार बार कंटिन्यू रीस्टार्ट हो रहा था, बट अब मैं समझ नहीं पा रहा था रीस्टार्ट क्यों हो रहा है। तो ऑटोमेटिकली कल मैंने अपने मोबाइल में जब samsung member app खोली तो वहाँ पर मुझे एक मैसेज दिखाई दिया, your phone incorrectly restart और फोर। देख रहे हैं जैसे कि उसने वहाँ साफ साफ लिखा हुआ है कि हमने देखा कि आपका फ़ोन ऑटोमेटिकली रीस्टार्ट हो रहा है या फोर्स हो रहा है। You can send a log help desk. तो samsung मोबाइल क्या करता है, अगर आपके मोबाइल में कोई प्रॉब्लम या एरर होता है तो उसकी एक लॉग फाइल बना लेता है। लॉग फाइल बोले तो एक उन्होंने एक सेपरेट सा एक फोल्डर बना लेता है जिसमें एक फाइल क्रिएट कर लेता है, उसमें जो जो एरर हो रहे होंगे और सारे आपके मोबाइल की जो डेटा है उसको पूरा कंबाइन करके एक फाइल बना लेता है, जिसको वो अगर आप चाहें, अगर आप samsung के सर्वर पर सेंड करेंगे या samsung galaxy को भेजेंगे तो वहाँ पर वो पूरा चेक करेंगे आपके मोबाइल में क्या है, किसकी वजह से एरर आ रहा है, और वो वहीं से सोल्यूशन करने की कोशिश करेंगे और उसके बाद आपका मोबाइल वहाँ पर सोल्यूशन हो जाएगा। तो ये ऐसे वर्क करता है। अगर आप इसमें पढ़ेंगे तो साफ साफ लिखा हुआ है, you can send a log help to Samsung, Samsung on, on the problem. The system log data may contain personal information from third party app that are installed in your phone. The send system log data will be used to help diagnose and resolve the problem. It will be deleted immediately after we do not send your response when you are send log file, but we do not best or resolve any issue report. मतलब कि इसमें यह कहा गया है कि अगर आपका जो भी डेटा है, आपने कोई थर्ड पार्टी ऐप भी डाउनलोड, थर्ड पार्टी ऐप मतलब जो कि आपने गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करी है, कोई सी भी जो भी आपके पास मोबाइल्स ऐप इंस्टॉल्ड हैं, उन सब का डाटा, जितना भी डाटा है वो सब आप अगर आप चाहते हैं, अगर आप एग्री हैं तो अगर आप हमारी टीम को वहाँ पर सेंड कर देंगे तो हम उस जो भी आपके मोबाइल की प्रॉब्लम है उसको पूरी तरह से रिसॉल्व करने की कोशिश करेंगे या उसको डायग्नोज करेंगे कि क्या प्रॉब्लम आ रही है, और उसके बाद आपको प्रॉब्लम फेस नहीं करनी होगी। अगर आप नहीं चाहते कि आप हमें भेजना चाहते हैं तो आप इसको डिस्कार्ड भी कर सकते हैं, उससे हमें कोई आपका डेटा हम इमीडिएटली वहाँ पर डिलीट कर देंगे। तो ये कहा गया है। आप देखेंगे यहाँ पर नीचे आपको दिख रहे होंगे, यहाँ पर तीन ऑप्शन दिए गए हैं। आप देखेंगे तो यहाँ पर नीचे आप देख रहे होंगे ये पूरा दिखा हुआ अटैच लॉग फाइल दिखा रहा है और नीचे मेरे मोबाइल का नंबर दिखा रहा है, एंड्रॉइड वर्जन दिखा रहा है और नीचे आपको तीन ऑप्शन दिए हैं, टर्न ऑफ, डिस्कार्ड और सेंड। अगर डिस्कार्ड कर देंगे तो ये कहीं सेंड नहीं होगा और आपका डेबिट जो, जो भी लॉग फाइल बनाई होगी वो डिलीट हो जाएगी। टर्न ऑफ कर देंगे तो ये फीचर वर्क नहीं करेगा और सेंड कर देंगे तो आगे वाला सर्वर क्या करेगा, उस पर आपकी डिटेक्ट करेगा आपकी प्रॉब्लम को। प्रॉब्लम को समझने के बाद वो क्या करेगा, आपको कोई नोटिफिकेशन नहीं देगा, बस आपके जो मोबाइल है ऊपर से ही उस पर अपडेट कर देंगे लाइक सर्वर से, और उसके बाद जो आपकी प्रॉब्लम है वो सोल्यूशन हो गई है। इसके आने के बाद से इस जो मेरे पास जो एरर रिपोर्ट आई है उसके आने के बाद से मेरे पास मेरा मोबाइल रिस्टार्ट नहीं हुआ, तो मुझे तो लग रहा है कि ये वर्क करना चालू हो गया है और अगर मैं सेंड भी करूँगा तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं। बट आप अगर आप चाहते हैं कि आपको कोई आपकी प्राइवेसी बनी रहे तो आप सेंड मत करिए, आप वहाँ पर डिस्कार्ड कर दीजिए, उसके बाद भी आपकी प्रॉब्लम सोल्यूशन हो जाएगा। तो इस फीचर को ऑन कैसे करते हैं तो आगे मैं आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया आपको जाना है वहाँ पर samsung की मेंबर्स ऐप में। samsung की मेंबर ऐप में जाने के बाद आपको वहाँ जाना है ऊपर थ्री डॉट्स में। थ्री डॉट्स में जाने के बाद जाना है आपको नीचे सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा ऑटोमेटिक रिपोर्ट्स एरर रिपोर्ट्स का, आपको उसको जाके उसको ऑन कर लेना है। इसको ऑन करने के बाद छोटे छोटे जो बग्स होते हैं वो ऑटोमेटिक वहाँ पर सेंड कर देता है बैकग्राउंड में और उससे आपका प्रॉब्लम सोल्यूशन होती है। जैसा कि मैंने बताया मेरे पास मोबाइल रिस्टार्ट हो रहा था, बट अब मेरे पास ये मैसेज आने के बाद मेरा रिस्टार्ट प्रॉब्लम सोल्यूशन हो गया है। तो ये मैसेज आपको कैसे पता चलेगा कि आपके मोबाइल में कुछ प्रॉब्लम है? जैसे ही आप samsung मेंबर ऐप को खोलेंगे तो वो खुद ही बता देगा कि भैया आपके पास ये प्रॉब्लम आ रही थी। अगर आपको भी लगता है कुछ प्रॉब्लम है तो आप वहाँ पर samsung के ऐप को खोल के देखिएगा दो या तीन घंटे बाद या चार घंटे बाद, तो वहाँ पर ऑटोमेटिक पॉपअप फ्लैश हो जाएगा कि भैया आपके मोबाइल में ये प्रॉब्लम आ रही है और हम इसको सोल्यूशन करना चाहते हैं। अगर आप चाहते हैं कि इस डेटा को शेयर कर दीजिए तो उसके बाद आपकी प्रॉब्लम वहाँ पर सोल्यूशन हो जाएगी। तो ऐसे वर्क करता है, तो आपको इस ऑप्शन को यहाँ से ऑन कर लेना है दोस्तों। उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you दोस्तों। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मुझे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पे डीएम भी कर सकते हैं दोस्तों। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you.